Welcome dear students. आज के इस वीडियो लेक्चर में हम भूगोल में द्वैतवाद पर चर्चा करेंगे, Dualism इन geography. प्राचीन काल से ही भूगोल के विभिन्न पक्षों का अध्ययन और अनुसंधान किया जाता रहा है, नवीन प्रवृत्तियों का उसमें समावेश होता जा रहा है। इस वजह से द्वैतवाद है वो कई दशकों से भूगोल में प्रचलित रहा है। सर्वप्रथम जो यूनानी विद्वान थे उन्होंने भूगोल में द्वैतवाद की नींव डाली थी, जिसके अंतर्गत जो हिकेटियस महोदय थे उन्होंने भौतिक भूगोल पर और हेरोडोटस तथा स्ट्रेबो महोदय ने मानवीय पक्ष पर अधिक बल दिया। तो इस वजह से दो धाराएं विकसित हो गई कि दोनों, उन्होंने बताया कि अलग-अलग हैं दोनों, मानव भूगोल और भौतिक भूगोल। तो इस वजह से यूनानी विद्वानों ने भूगोल में द्वैतवाद की नींव डाल दी थी। फिर बाद में सत्रहवीं शताब्दी के शुरू में वारेनियस महोदय की एक पुस्तक प्रकाशित हुई थी, सामान्य भूगोल, जोग्राफिया जर्नलिस्ट। इस पुस्तक के प्रकाशन ने भूगोल में द्वैतवाद को बहुत बल दिया। भूगोल में द्वैतवाद है वो कई रूपों में उपस्थित है। जैसे सबसे पहले हम देखते हैं भौतिक भूगोल और मानव भूगोल में द्वैतवाद, प्रादेशिक तथा व्यवस्थित भूगोल में द्वैतवाद, ऐतिहासिक और समकालीन भूगोल, इनमें द्वैतवाद। द्वैतवाद का मतलब है कि जो दो शाखाएं हैं उन्हें अलग-अलग माना गया है। जिस तरह से दर्शन शास्त्र में माना जाता है द्वैतवाद के अंतर्गत कि आत्मा और शरीर अलग-अलग हैं, ये एक नहीं है। इसी तरह से भूगोल में द्वैतवाद के अंतर्गत माना कि भौतिक भूगोल और मानव भूगोल अलग-अलग हैं, इस तरह से इनमें द्वैतवाद का विकास हुआ। इसी तरह से प्रादेशिक भूगोल और व्यवस्थित भूगोल को अलग-अलग माना। कई सारे विद्वान हैं वो एक भूगोल की एक शाखा के पक्ष में आए और उन्होंने दूसरी जो शाखा थी उससे उसको अलग माना। कुछ विद्वान ऐसे थे जिन्होंने पहले वाली शाखा को समर्थन नहीं दिया, दूसरी शाखा में अपना विश्वास व्यक्त किया। तो इस तरह से भूगोल में द्वैतवाद का विकास होता रहा। अब सबसे पहला हम देखते हैं जो मानव भूगोल और भौतिक भूगोल का द्वैतवाद है उसको। अब मानव भूगोल मोटे-मोटे रूप में हम समझें तो मानव भूगोल वह भूगोल होगा, भूगोल का वो भाग है जिसमें मनुष्य और उससे संबंधित जितनी भी घटनाक्रम, क्रियाएं और सब चीज़ें हैं उन सबको, मानव की संस्कृति, उन सब का अध्ययन किया जाता है, उसे मानव भूगोल के अंतर्गत रखा गया। इसी तरह से भौतिक भूगोल के अंतर्गत जो प्रकृति या उससे जुड़ी हुई चीज़ें हैं उनके अध्ययन को भौतिक भूगोल का नाम दिया गया और माना गया कि ये अलग-अलग हैं। जैसे मानव भूगोल के विकास में जो फ्रांसीसी भूगोलवेत्ता थे उनका बहुत योगदान था, जिसमें से विडाल डी ब्लास का नाम बहुत महत्वपूर्ण है। उन्होंने बताया था कि भौतिक और सांस्कृतिक घटनाएँ एकीकृत हैं और मानव अधिवास के कारण ही क्षेत्रों में महत्वपूर्ण परिवर्तन घटित होते हैं। अतः भूगोल के अध्ययन में मानव केंद्र में है, जैसे कि केंद्रीय स्थान का सिद्धांत क्रिस्टोलर का, जो कि हम आगे पढ़ेंगे। तो इसका उदाहरण देते हुए विडाल डी ला ब्लास ने बताया था कि भूगोल में मानव केंद्रीय स्थान रखता है। फिर भौतिक भूगोल भौतिक भूगोल के समर्थकों में डेविस और कोपेन का नाम मुख्य है। इन्होंने भूगोल के विकास में भूगोल के अंतर्गत मानव का योगदान है उसको नज़रअंदाज किया। जो रेटजेल और सैंपल जैसे नियतिवादी थे उन्होंने भी भौतिक भूगोल को समर्थन दिया। उन्होंने बताया कि मनुष्य का कोई योगदान नहीं है भूगोल के उसमें, भूगोल में, और जो प्रकृति है वही सब निर्धारित करती है कि क्या होना है, मनुष्य का जीवन कैसा होना है, अर्थात मनुष्य है वो पृथ्वी की उपज है। इसी तरह से हंटिंगटन महोदय, उन्होंने भी भौतिक भूगोल का समर्थन किया और उन्होंने बताया कि जलवायु परिवर्तन होने पर सभ्यता के केंद्र बदलते रहते हैं। उन्होंने एग्जाम्पल दिया कि जिस शुरू में नदी घाटियों के किनारे बहुत सारी सभ्यताएँ विकसित हुई, फली फूली बढ़ी, लेकिन जैसे ही जलवायु परिवर्तन हुआ तो उन नदियों के किनारे वो जो सभ्यताएँ थी उनका विनाश हो गया, वो नष्ट हो गई। इस तरह से प्रकृति ने मानव का रहन सहन और उसका जीवन कंट्रोल किया, उसको नियंत्रित किया। परंतु जब बाद में अधिक गहराई से अध्ययन किया गया तो बाद में ये सामने आया कि भौतिक भूगोल और मानव भूगोल दोनों अलग-अलग चीज़ें न होकर दोनों एक ही चीज़ें हैं, दोनों एक ही सिरे के, एक ही रस्सी के दो सिरे हैं। इसकी आलोचना में हार्टशोर्न महोदय, उन्होंने लिखा कि यदि दो भूगोल, भौतिक और मानवीय, दो अलग-अलग होते तो भूगोल का समस्त कार्य ही तर्कशून्य बन जाता। तो इस तरह से बाद में भौतिक भूगोल और मानव भूगोल को भूगोल के ही दो भाग मान लिया गया कि ये दोनों एक ही हैं, क्योंकि प्रकृति है वो मनुष्य को प्रभावित करती है और परिस्थितियाँ उपलब्ध कराती है जिनमें मनुष्य कुछ अपनी तर्क शक्ति, बुद्धि, तकनीक इनके द्वारा परिवर्तन करता है। तो इस तरह से मनुष्य भी प्रकृति को प्रभावित भी करता है और प्रकृति से प्रभावित भी होता है कि एक दूसरे से निर्भर हैं, ये परस्पर सहसंबंधित हैं। फिर आगे हम देखते हैं ऐतिहासिक भूगोल बनाम समकालीन भूगोल। ऐतिहासिक भूगोल जो एस एम अली महोदय की तो geography ऑफ़ पुराणाज पुस्तक है, उस पुस्तक में ऐतिहासिक भूगोल का ज़िक्र आया है कि ऐतिहासिक भूगोल हम किसे मानेंगे कि इतिहास पर भौगोलिक कारकों का जो प्रभाव है उसका अध्ययन इसके अंतर्गत किया जाता है। सांस्कृतिक भूदृश्य पर समय के साथ साथ भूगोल भू सांस्कृतिक भूदृश्य पर भूगोल का क्या प्रभाव पड़ा, समय का क्या प्रभाव पड़ा, जैसे कि घरों के प्रारूप किस तरह से परिवर्तित हो रहे हैं, वस्त्र पहन, खेतों की आकृतियाँ, ये सब कैसे परिवर्तित हो रहे हैं और इतिहास में, ऐतिहासिक काल में ये कैसे परिवर्तित होते रहे हैं, इन सब का अध्ययन ऐतिहासिक भूगोल के अंतर्गत किया जाता है। इस, इसके अलावा ऐतिहासिक भूगोल के अंतर्गत बीते काल की भूगोल की पुनर्रचना, जैसे कृषि भूगोल, नगर भूगोल, तो इस तरह से ऐतिहासिक भूगोल के अंतर्गत काल अवधि के दौरान जो भौगोलिक परिवर्तन हुए उनका अध्ययन किया जाता है। इसी के साथ साथ फिर इसका द्वैतवाद है वो समकालीन भूगोल के साथ है। तो समकालीन भूगोल वर्तमान समय में जो भूगोल का स्वरूप दिखाई देता है वो समकालीन भूगोल है। शुरू में ऐतिहासिक भूगोल और समकालीन भूगोल को अलग माना गया, लेकिन बाद में इनकी, इसकी इस द्वैतवाद की भी आलोचना की गई। उसके पक्ष में कहा गया कि वर्तमान भूगोल ही ऐतिहासिक भूगोल के रूप में परिणत होगा। आगे चलकर जो वर्तमान या समकालिक भूगोल है वो ही ऐतिहासिक भूगोल बन जाएगा। और ऐतिहासिक भूगोल और समकालिक भूगोल ये किसी भी क्षेत्र की यथार्थता को खोजने की प्रक्रिया है और ये दोनों वास्तव में एक ही हैं। फिर अगला द्वैतवाद का जो रूप है भूगोल में वो है सामान्य भूगोल बनाम प्रादेशिक भूगोल। सामान्य भूगोल वारेनियस महोदय के द्वारा ये मुद्दा उठाया गया था, जो उनकी पुस्तक थी ज्योग्राफिया जर्नलिस्ट, उसमें उन्होंने सामान्य भूगोल को सामान्य भूगोल माना था। और सामान्य भूगोल के अंतर्गत मोटे रूप में देखें तो संपूर्ण विश्व को एक इकाई मानकर उसका अध्ययन किया जाता है, उसको अलग-अलग टुकड़ों में बांटकर उसका अध्ययन नहीं किया जाता। विश्व के, संपूर्ण विश्व पर की सामान्य नियम, सिद्धांत, संकल्पना इनको लागू किया जाता है। जबकि प्रादेशिक भूगोल के अंतर्गत छोटे प्रदेश, छोटे क्षेत्र, वो कोई भी हो सकता है, क्षेत्र एक देश हो सकता है, महादेश हो सकता है, एक राज्य, जिला या कोई अन्य प्राकृतिक प्रदेश भी, जैसे कृषि प्रदेश है कोई, या फिर कोई जलवायु प्रदेश है, ये कोई भी हो सकता है। इनका अध्ययन विलग रूप में किया जाता है, आइसोलेटेड रूप में उनका अध्ययन किया जाता है प्रादेशिक भूगोल के अंतर्गत। तो इस तरह से सामान्य भूगोल और प्रादेशिक भूगोल के अंतर्गत द्वैतवाद का आरंभ हुआ। कुछ भूगोलवेत्ता थे जिन्होंने इन दोनों में से किसी एक का समर्थन किया और उनको आगे बढ़ाया। जैसे हम्बोल्ट महोदय, इन्होंने व्यवस्थित और प्रादेशिक भूगोल के विकास में योगदान दिया। इनकी एक पुस्तक थी कॉस्मोलॉजी कॉस्मोस। उसमें इन्होंने पृथ्वी का वर्णन भूगोल को बताया है। और इसके साथ साथ ही किसी भी क्षेत्र में घटित घटनाओं के अंतर संबंध को भी इन्होंने भूगोल बताया है। ये इनका अध्ययन प्रादेशिक अध्ययन पर ज़्यादा जोर था। इसी तरह से फिर आगे देखते हैं कार्ल रिटर। कार्ल रिटर प्रयोजनवादी थे, इन्होंने ईश्वर को ब्रह्मांड का रचयिता बताया था। महा, इनके अनुसार महाद्वीपों की स्थिति है वो आकस्मिक नहीं होती बल्कि देवीय योजना का परिणाम होती है और ये हीगल का सिद्धांत के हीगल के सिद्धांत के आधार पर उन्होंने कहा था। इनके अनुसार जो कार्ल रिटर महोदय थे, इन्होंने पार्थिव एकता का सिद्धांत भी दिया था कि पृथ्वी की विशेषता है उसके अंग प्रत्यंग के अलग अलग अध्ययन के स्थान पर उसकी एकता के अध्ययन से की जाती है। तो इस तरह से शुरू में इन्होंने अलग अलग शाखाओं का समर्थन किया, उनके पक्ष में अपने तर्क दिए और बाद में इनको एक ही भूगोल के, के भाग बता दिया। रेटजल महोदय ये नियतिवादी थे और ये डार्विन से प्रभावित थे। इनके अनुसार मनुष्य को अनुकूलन हेतु संघर्ष करना पड़ता है। विडाल डीला ब्लास है, इन्होंने रेटजल को नकारा और विशेष क्षेत्र पेज के अध्ययन पर जोर दिया। मतलब जो प्रादेशिक भूगोल में फ्रांस में एक एक विशेष क्षेत्र होता है उसको पेज कहते हैं, उसके अध्ययन पर जोर दिया। तो इस तरह से इन्होंने प्रादेशिक भूगोल के विकास में योगदान दिया विडाल डीला ब्लास महोदय ने। तो इस तरह से अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग भूगोल की शाखाओं का समर्थन किया, उसके पक्ष में तर्क दिए, उनके विकास में योगदान दिए। अब हम प्रादेशिक भूगोल और सामान्य भूगोल का अंतर है वो इस एक सारणी की सहायता से हम समझ सकते हैं। जैसे सामान्य भूगोल वह भूगोल होता है जिसके अंतर्गत किसी एक विषय का अध्ययन संपूर्ण विश्व के लिए करते हैं। जैसे कि मिट्टियाँ ले ली तो संपूर्ण विश्व की मिट्टियों का अध्ययन करेंगे। एनिमल्स ले लिए, संपूर्ण विश्व के एनिमल्स का अध्ययन किया जाएगा। जबकि प्रादेशिक भूगोल के अंतर्गत हम क्या करेंगे कि प्रादेशिक भूगोल के अंतर्गत एक प्रदेश विशेष ले लेंगे, जैसे एशिया महाद्वीप ले लिया और इस, उस एशिया महाद्वीप की जितने भी ज्योग्राफिक पक्ष हैं, उनको जो भौगोलिक घटनाएँ, परिघटनाएँ हैं, उन सब का जो भौगोलिक तथ्य उनका अध्ययन करेंगे। जैसे कि एशिया का लैंड फॉर्म, एशिया का क्लाइमेट, एशिया की सॉइल्स, एशिया के प्लांट्स, एनिमल्स, इकोनॉमिक, सोशल ये कंडीशंस, पॉपुलेशन, इन सब का अध्ययन एशिया के संदर्भ में करेंगे। फिर ये एक क्षेत्र विशेष का अध्ययन है, इसी तरह से इन सब का अध्ययन दूसरे क्षेत्र में करेंगे। तो ये जो उदाहरण है वो प्रादेशिक भूगोल का है। जबकि हमने देखा था कि सामान्य भूगोल में क्या करते हैं, कोई एक भौगोलिक तथ्य लेते हैं और उसी एक भौगोलिक तथ्य का संपूर्ण विश्व में वितरण या उसका अध्ययन किया जाता है। जैसे पॉपुलेशन ले ली तो हम पॉपुलेशन एक क्षेत्र विशेष में न लेकर संपूर्ण विश्व की पॉपुलेशन का अध्ययन करेंगे जनरल geography या सामान्य भूगोल के अंतर्गत। फिर जैसे कि अन्य द्वैतवाद की आलोचना हुई है, इसी तरह से प्रादेशिक और सामान्य भूगोल के मध्य जो द्वैतवाद था उसकी भी आलोचना हुई, जिसमें बेरी महोदय थे, उन्होंने बताया कि प्रादेशिक और सामान्य भूगोल अलग-अलग नहीं है, बल्कि एक ही विषय के दो अतिरेक हैं और इन्हें अलग नहीं किया जा सकता। अनुचिन महोदय, उन्होंने बताया कि विश्व के सभी पदार्थों में सामान्य और विशिष्ट गुण होते हैं। सामान्य गुणों के आधार पर पदार्थ समूह से जुड़ते हैं। सामान्य में विशिष्ट समाया है और विशिष्ट में सामान्य अंतर्निहित है। सामान्य के बिना विशेष का अस्तित्व नहीं है और विशेष के बिना सामान्य का अस्तित्व नहीं हो सकता, अर्थात सामान्य भूगोल और प्रादेशिक भूगोल एक ही है। इस तरह से ये थे भूगोल में कई दो तीन रूपों के द्वैतवाद के दो तीन रूप जो शुरू में विकसित हुए द्वैतवाद के रूप में, लेकिन बाद में जाकर उनकी आलोचना की गई और उनमें द्वैतवाद को नकारा गया।